सबसे पहले हम MS WORD की कोई फ़ाइल को ओपन करेंगे, विंडो को ओपन करेंगे, फिर इसमें हम कोई टेक्स्ट टाइप करेंगे। कोई भी हमें अगर फॉर्मेट करना है तो उसके लिए हमें पहले टेक्स्ट टाइप करना होगा और फिर उस टेक्स्ट को हमें सेलेक्ट करना होगा। सबसे पहले मैंने ये टेक्स्ट लिखा, इसका मैंने साइज़ बढ़ाया। इसका साइज़ बढ़ाने के बाद मैं क्या करूँगी, मेरे आप देख पा रहे हैं यहाँ पर फ़ॉन्ट स्टाइल कैलिब्री बॉडी मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। यहाँ पर और भी बहुत सारे टेक्स्ट की जो है लिस्ट है स्टाइल्स की, आप इसमें से जो चाहे वो सेलेक्ट करके यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और आपके अपने टेक्स्ट का स्टाइल जो है आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर मल्टीपल टेक्स्ट स्टाइल की लिस्ट आपको दी हुई है, तो इसमें से आप चूज़ कर सकते हैं और सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपने टेक्स्ट का स्टाइल चेंज कर, कर दिया। उसके बाद मैं क्या करूँगी, मैं अपने टेक्स्ट को अगर बोल्ड करना चाहती हूँ तो मैं बी वाले ऑप्शन को यूज़ करूँगी। बी से क्या होता है, बोल्ड। बोल्ड जो अगर करने के लिए मुझे पहले अपने टेक्स्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा। सेलेक्ट करने के बाद मैं बोल्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगी तो बोल्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद क्या होगा कि मेरा टेक्स्ट का साइज़ जो है वो बोल्ड हो जाएगा। और बोल्ड होने के बाद क्या होगा, आप देख पा रहे हैं कि COMPUTER और जोन के दोनों के स्टाइल में थोड़ा सा चेंजेज है, दोनों के साइज़ में थोड़ा चेंज है। जोन जो मेरा वर्ड है वो थोड़ा हाईलाइट है, वो बोल्ड हो गया है। इसी टाइप से मैंने ए आई ओ को भी बोल्ड किया और बोल्ड करने के बाद हमारा नेक्स्ट जो ऑप्शन आता है, नेक्स्ट हमारा ऑप्शन आता है इटैलिक का। इटैलिक क्या होता है? इटैलिक होता है एक स्लांटिंग लाइन टाइप से, कि थोड़ा तिरछी लाइन में। इसी टाइप से अगर मैं अपने टेक्स्ट को इटैलिक करना चाहती हूँ तो मैं सेलेक्ट करूँगी और आई की कमांड पे क्लिक करूँगी तो आप देखिए मेरा सारा का सारा टेक्स्ट जो है वो इटैलिक हो गया है। इटैलिक करने के बाद मेरे पास एक ऑप्शन है अंडरलाइन का। अगर मैं अंडरलाइन वाले ऑप्शन को क्लिक करती हूँ तो अंडरलाइन वाले ऑप्शन को क्लिक करने के बाद वो मैं you option से करूँगी तो मेरे जो भी मेरा टेक्स्ट है उस टेक्स्ट को मैं सेलेक्ट करूँगी और you option पे क्लिक करूँगी जो कि अंडरलाइन का ऑप्शन है, तो मेरे टेक्स्ट के नीचे एक अंडरलाइन आ जाएगी। और इस टाइप से मैं अंडरलाइन कर भी सकती हूँ और उसको मैं डीसेलेक्ट करूँगी तो मैं वो अंडरलाइन चली जाएगी। इसी टाइप से मेरी अंडरलाइन का मैं कलर चेंज कर सकती हूँ, स्टाइल चेंज कर सकती हूँ। वो सब चेंज करने के लिए अंडरलाइन वाले you option के साइड में छोटी आपको एक एरो दिख रही है, जहाँ से मैं इसके अपने अंडरलाइन का स्टाइल भी चेंज कर सकती हूँ, साइज भी चेंज कर सकती हूँ और इसमें मल्टीपल कलर भी यूज़ कर सकती हूँ। इसमें मैं जो चाहे वो कलर सेलेक्ट कर सकती हूँ। मैंने इसमें रेड कलर सेलेक्ट किया तो रेड कलर सेलेक्ट करने के बाद आप देखिए मेरी अंडरलाइन का कलर जो है वो रेड हो गया। और इसी टाइप से मैं अगर अंडरलाइन को हटाना चाहती हूँ तो मैं दोबारा से सेलेक्ट करूँगी और अंडरलाइन पे क्लिक करूँगी।
तो इस टाइप से मैं अपने अंडरलाइन को डिसलेक्ट कर सकती हूँ। फिर आपको अंडरलाइन से आगे एक ऑप्शन दिया है ए बी सी और क्रॉस का। अगर मैं अपने किसी टेक्स्ट को क्रॉस करना चाहती हूँ तो मैं अपने टेक्स्ट को सेलेक्ट करूँगी और उस ऑप्शन को क्लिक कर दूँगी। उस ऑप्शन को क्लिक करने के बाद आप देखिए ये मेरा टेक्स्ट जो है वो कट गया है। ऐसे ही मैं इसको डिसलेक्ट कर सकती हूँ, मैं टेक्स्ट का साइज़ बढ़ा कर सकती हूँ। आगे फ़ॉन्ट साइज़ दिया हुआ है, कैलिब्री बॉडी टेक्स्ट स्टाइल के आगे जस्ट आगे आपको साइज़ दिया हुआ है और उसके आगे आपको दो ऑप्शन दिए हुए हैं। जो कैपिटल ए है उससे भी आप डायरेक्टली जाकर अपना साइज़ चेंज कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, और उससे नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है उससे आप अपने साइज़ को मिनिमाइज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं अपने साइज़ को सेलेक्ट कर सकती हूँ, बढ़ा सकती हूँ, छोटा कर सकती हूँ, जो जिस टाइप से मैं चाहूँ अपने टेक्स्ट के साइज़ को छोटा बड़ा कर सकती हूँ। और अब उसके बाद आइए हम आप आगे देखते हैं कि हमारी जो मैंने यहाँ पर एक टेक्स्ट लिखा और टेक्स्ट लिखने के बाद क्या होगा, मैंने एक आपने सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट देखा होगा जो फॉर्मूलेज आपके साइंस में यूज़ होते हैं। तो मैंने यहाँ पर सबस्क्रिप्ट का ऑप्शन सेलेक्ट किया, मैंने एच टाइप किया और उस पर क्लिक किया तो मेरे एच की पावर टू आ गई, एच टू आ गया। अब मैं नेक्स्ट, आप जैसे मैथ्स में आप फॉर्मूले लगाते हैं ए प्लस बी की पावर टू, वो आप होते हैं सुपरस्क्रिप्ट से लगा सकते हैं। तो यहाँ से आप सुपर स्क्रिप्ट पे क्लिक करेंगे और सुपरस्क्रिप्ट पे क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पर पावर शो हो जाएगी। इस टाइप से आप ये सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट का यूज़ कर सकते हैं। ये बेसिकली आपका तब यूज होता है जब आप फॉर्मूला लगाते हैं। जब फॉर्मूले यूज़ करने होते हैं तो ये दो ऑप्शन, एक्स जिसके नीचे पावर टू लिखा हुआ है और एक्स जिसके ऊपर टू लिखा हुआ है, ये आप यूज़ कर सकते हैं। अब मैं देखिए डायरेक्टली मैं अपने टेक्स्ट का साइज़ यहाँ से बढ़ाया मैंने कि यहाँ से टेक्स्ट का साइज़ मैं बढ़ाऊंगी तो यहाँ से मैं टेक्स्ट का स्टाइल भी चेंज कर सकती हूँ। यहाँ पर एक बाय डिफ़ॉल्ट ए, ए ऑप्शन दिया हुआ है जिसका जिस का क्या यूज़ होता है कि बाय डिफ़ॉल्ट जो आपके COMPUTER में साइजेस हैं उन साइजेस में से, उन कलर्स में से आप अपने टेक्स्ट का साइज़ और स्टाइल चेंज करना चाहते हैं। तो मैं क्या करूँगी, मैं इस ए को सेलेक्ट करूँगी। सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ से आप देखिए मेरे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आउटलाइन, रिफ्लेक्शन, ग्लो और एक और मेरे को यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, उनको मैं सेलेक्ट करके अपने टेक्स्ट का स्टाइल चेंज कर सकती हूँ, रिफ्लेक्शन भी डाल सकती हूँ। इसमें रिफ्लेक्शन में क्या होता है, जैसे आपकी परछाई जो दिखती है वो उसमें नीचे दिखेगी। इसको मैं डीसेलेक्ट करके मैं हटा भी सकती हूँ इसके रिफ्लेक्शन को। तो इस टाइप से मैं इसमें अपने टेक्स्ट का स्टाइल चेंज कर सकती हूँ। ग्लो अगर मैं डालूँगी तो जो मेरा जो टेक्स्ट है वो थोड़ा सा ग्लो करेगा। तो ग्लो करने के बाद क्या होगा कि मेरा टेक्स्ट जो है वो ग्लो करेगा और इसको मैं यहीं से दोबारा से अगर मैं डीसेलेक्ट करती हूँ तो डीसेलेक्ट करने के बाद मेरा यहाँ से चला जाएगा ये सारा का सारा ग्लो। इसी टाइप से मैं इसका कलर भी चेंज कर सकती हूँ। मैं आउटलाइंस में जाकर आउटलाइंस में से जो भी कलर इसका चूज करूँगी वो आ जाएगा और मैं आउटलाइन जो मेरी है उसका साइज़ भी चेंज कर सकती हूँ, मैं आउटलाइन को हाइड भी कर सकती हूँ। मैं यहाँ से जैसा चाहे उसके थिकनेस और वेट के अकॉर्डिंग मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगी और सेलेक्ट करने के बाद मेरे टेक्स्ट के जो है आउटलाइन वो उसी टाइप से शो होगी। तो ये देखिए डिफरेंट आपको मल्टीपल टाइप्स की आउटलाइन दिख रही है, इनमें से कोई भी आप सेलेक्ट करिए और सेलेक्ट करने के बाद आपके टेक्स्ट की आउटलाइन वैसी की वैसी शो होगी। तो इस टाइप से आप अपने आउटलाइन को और रिफ्लेक्शन एरिया को आप यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे आता है कैपिटल केस। दो केस है हमारे पास कैपिटल केस। कैपिटल केस क्या है कि अगर मैंने कोई अपना डाटा किसी भी फॉर्म में किया, मैंने स्मॉल फॉर्म में किया है, तो यहाँ पर दो तीन ऑप्शन हमारे पास आते हैं। एक होता है लोअर केस का, एक होता है चेंज केस का, एक होता है टॉगल केस का। तो जब मैं लोअर केस का ऑप्शन सेलेक्ट करूँगी, अपने टेक्स्ट को सेलेक्ट करके मैं उस ऑप्शन पे क्लिक करूँगी तो मेरा जितना भी डाटा होगा वो लोअर केस में आ जाएगा। ये देखिए मैं इसको सेलेक्ट करके आपको दिखाती हूँ। मैंने सेलेक्ट किया और मैंने लोअर केस पे इसको क्लिक किया। लोअर पे केस पे क्लिक करने के बाद मेरा सारा सारा डाटा जो है वो लोअर केस में आ जाएगा, लेकिन मैंने तो ऑलरेडी यहाँ पर लोअर केस में डाटा टाइप किया था। तो उसके लिए अब मैं आपको अपर केस का ऑप्शन क्लिक करके दिखाती हूँ। मैं इस डाटा को सेलेक्ट करती हूँ और सेलेक्ट करने के बाद मैं अपर केस वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगी तो ये देखिए मेरा सारा का सारा टेक्स्ट जो है वो अपर केस में आ गया। इसी टाइप से अगर मैं इसमें नेक्स्ट वाला ऑप्शन यूज़ करती हूँ तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्या होता है कि आपका चेंज केस चेंज केस हो जाता है कि आपका जो फर्स्ट जो हर वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल हो जाएगा। उसके बाद टॉगल केस में क्या आएगा कि आपके टेक्स्ट का, आपके वर्ड का फर्स्ट लेटर स्मॉल हो जाएगा और बाकी कैपिटल हो जाएंगे। ये ऑप्शंस आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। फिर आपको एक हाईलाइट का ऑप्शन दिया हुआ होता है कि आपने जो टेक्स्ट लिखा उसको हाईलाइट करना है तो आप यहाँ से हाईलाइट कर सकते हैं। और ये ए वाला जो ऑप्शन है जिसमें ए के नीचे कलर दिया हुआ है, इसका मतलब है कि आपके टेक्स्ट का कलर आपको कैसे चेंज करना है। तो अपने टेक्स्ट का कलर चेंज करने के लिए आप यहाँ से कलर कोई भी चूज कर सकते हैं। और अब मैं दिखाती हूँ कि आपको अपने एक और हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है, वो है पैराग्राफ का। वो है हमारे पैराग्राफ के को हम किस टाइप से डी सेलेक्ट वो डी फॉर्मेट कर सकते हैं। तो मैंने एक पैराग्राफ टाइप किया और मैंने पैराग्राफ में यहाँ पर कुछ FORMATTING कर दी, मैंने कलर दे दिया किसी पैराग्राफ का, मैंने साइज चेंज कर दिया, किसी को मैंने बोल्ड कर दिया, किसी को मैंने इटैलिक कर दिया। इस टाइप से मैंने अपने पैराग्राफ को फॉर्मेट कर दिया। और फॉर्मेट करने के बाद मैं चाहती हूँ कि जितनी मैंने FORMATTING की है वो सारे के सारे वापस से मेरा टेक्स्ट डी सेलेक्ट हो जाए, डी फॉर्मेट हो जाए। तो जो कलरिंग वाला जो ऑप्शन था उसके ऊपर एक ऑप्शन दिया हुआ है डी सेलेक्ट डी FORMATTING का।